नोली क्रिया नोली का अर्थ पीट को घुमाना होता है श्वास बहार निकाल कर पीट को विभन प्रकार से घुमाना ही नोली क्रिया कहलाता है को ना करें? उच्च रक्त चाप, रदे रोकी, पत्री, पैप्टिकल सर, आतों में खाव, महामारी एवं गर्भावस्था के समय एवं प्रसव की छे महीने तक इस करिया का भ्यास ना करें विधी सर्व पर्थम पैरों में एक से दो फीट का अंतर रखते हुए सीधे खड़े हो जाए उतकट आशन की सिती में आते हुए दोनों हातों को घुटनों पर रखें पूरा स्वास बाहर निकाल दें पेट के दाएं एवं बाएं भाग की मासपीशों को संकुचित करें नभा गहरा स्वास लें या एक आवरती हुई इसी प्रकार से तीन से पांचवार आवर्ती का अभ्यास करें ध्यान रहें नोली करिया से पूर्व उडियान बंद एवं अगनिसार का अभ्यास कर लेना चाहिए खाली पेट या खाना खाने के कम से कम पाँच घंटे बाद अभ्यास करें पेट दर्द एवं अन्य परिशानी होने पर अभ्यास ना करें एक ही दिन अधिक आवर्तियां भी ना करें क्या आप जानते हैं मोली का पूर्ण अभ्यास ने होने पर नोली के अनेक प्रकारों जैसे वाम नोली, दक्षिन नोली एवं मध्यम नोली का भ्यास किया जा सकता है लाभ पेट के आंत्रिक अंगों की अच्छे से मालिश हो जाती है पेट सम्मंदी समस्त रोग दूर हो जाते हैं एवं जठ्रागनी प्रदिप्त होती है महिला पुरुषों के प्रजनन सम्मंदी विकारों को दूर करने में सहयक है मनिपुल, चक्र, जागरत करने में भी सहयता मिलती है